नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं Bihar की अब तक की बड़ी खबरों को। Bihar में Covid-19 जांच में आएगी और ज्यादा तेजी। Bihar में बेलगाम बढ़ रहे Covid-19 के मामलों को देखते हुए जांच में तेजी लाने की तैयारी जोर शोर से जारी है। राज्य में Covid-19 संक्रमण की जांच की गति को तेज करने के लिए स्वास्थ्य विभाग ने 15.5 लाख एंटीजन किट की खरीद कर ली है। स्वास्थ्य मंत्री Mangal Pandey ने इस बाबत बताया है कि Covid-19 की जाँच की संख्या में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। इसके लिए एंटीजन सहित अन्य माध्यमों से भी जाँच की संख्या बढ़ाई जा रही है। इसके लिए एंटीजन सहित अन्य माध्यमों से भी जांच की संख्या को बढ़ाने के तहत राज्य सरकार ने प्रतिदिन एक लाख सैंपल जांच का लक्ष्य रखा है, जिसे पूरा कर लिया गया है। वहीं स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी सूत्रों की माने तो ट्रूनेट मशीन से बत्तीस हजार कंफर्मेटरी किट भी मंगवाए गए हैं, ताकि ट्रूनेट से जांच के बाद Covid-19 के नेगेटिव मरीजों की पहचान की जा सके। Sushant Singh Rajput का व्हाट्सएप चैट आया सामने। Sushant Singh Rajput के जाने के बाद लगातार रिया चक्रवर्ती पर निशाना बनाया गया है। वहीं अब Sushant Singh Rajput के मामले में एक और नया खुलासा हुआ है, जहां एक तरफ रिया चक्रवर्ती की कॉल डिटेल सामने आई, वहीं दूसरी तरफ Sushant Singh Rajput और दिशा के बीच की बातचीत का एक व्हाट्सएप चैट तेजी से ट्रेंड कर रहा है। दिशा सुशांत को ऑफर के बारे में बताती है और एक प्रोजेक्ट में तो सुशांत और रिया के साथ काम करने का ऑफर आया था। हालांकि इस प्रोजेक्ट को सुशांत ने मना कर दिया था। एक चैट एक अप्रैल दो हजार बीस की है, जहां सुशांत ने दिशा सालियान से व्हाट्सएप पर बातचीत की थी। दिशा ने Sushant Singh Rajput को खाने में इस्तेमाल होने वाले तेल के एक ब्रांड के प्रमोशन के बारे में बताया था। वहीं 15 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच में दूसरे ऐड के बारे में डिज्नी प्लस के एक मैसेज के लिए Sushant Singh Rajput से दिशा ने बात की थी और कहा था कि सुशांत डिज्नी प्लस वाले प्रमोशन के लिए पूछ रहे हैं, क्या आप और रिया मिलकर एक साथ प्रमोशन कर सकते हैं, जिसके जवाब में सुशांत ने कहा था नहीं, मैं इसको करने में बिल्कुल भी खुश नहीं हूं। सुशांत ने लिखा, यह उनके लिए रोमांचक नहीं है, इसलिए वो ये नहीं करना चाहेंगे। Covid-19 के इस माहौल में Bihar के मेडिकल कॉलेज में लगाई जाएगी ऑक्सीजन प्लांट। Bihar में बेकाबू बढ़ रहे Covid-19 के मामलों को देखते हुए अब Bihar के सभी मेडिकल कॉलेज में जल्द से जल्द ऑक्सीजन प्लांट लगाने की तैयारी हो रही है। मिली जानकारी के अनुसार इसकी प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, ताकि मेडिकल कॉलेज अस्पताल में हर समय ज्यादा से ज्यादा मात्रा में ऑक्सीजन मुहैया करवाई जा सके। स्वास्थ्य विभाग के सचिव लोकेश कुमार ने इस बात की जानकारी दी और बताया है कि एक तरफ Covid-19 संक्रमण की जांच की संख्या और उसका दायरा बढ़ाया जा रहा है, वहीं दूसरी तरफ इलाज की गुणवत्ता को सुनिश्चित किया जा रहा है। जिला और मुख्यालय स्तर पर निरंतर स्वास्थ्य सुविधाओं की मॉनिटरिंग की जा रही है। कोरोना मरीज के इलाज के लिए सभी को अस्पताल और Covid-19 पर ऑक्सीजन सिलेंडर के साथ पाइप के जरिए बेड और ऑक्सीजन पहुंचाने की व्यवस्था की गई है। Gandhi Maidan में स्वतंत्रता दिवस को लेकर तैयारी हुई पूरी। कल यानी कि पंद्रह अगस्त को मनाए जाने वाले स्वतंत्रता दिवस को लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। मिली जानकारी के अनुसार स्वतंत्रता दिवस कार्यक्रम को लेकर Gandhi Maidan के अंदर और बाहर में भारी संख्या में सुरक्षा बलों की तैनाती करने का आदेश जारी कर दिया गया है। साथ ही सभी गेट और Gandhi Maidan में सीसीटीवी से मॉनिटरिंग करने का फैसला सुनाया गया है। आमंत्रित लोगों के लिए तीन गेट खोले जाएंगे। गेट नंबर दस से आमंत्रित अतिथियों का प्रवेश करवाया जाएगा। वहीं आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें, Covid-19 को ध्यान में रखते हुए पंद्रह अगस्त को Gandhi Maidan में सुबह नौ बजे से शुरू होने वाले कार्यक्रम में शिरकत करने वाले सभी व्यक्तियों को मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग का अनुपालन करना अनिवार्य कर दिया गया है। ज्ञात हो, कल Gandhi Maidan में सुबह नौ बजे मुख्यमंत्री Nitish Kumar झंडोत्तोलन करने वाले हैं। शिवसेना नेता Sanjay Raut ने Sushant Singh Rajput के मामले को सीबीआई के हाथ में सौंपने को बताया अवैध। शिवसेना नेता Sanjay Raut लगातार Sushant Singh Rajput के मामले में सीबीआई जांच को लेकर अपना विरोध प्रकट करते आए हैं। इसी क्रम में उन्होंने एक बार फिर से इस पूरे मामले में सीबीआई जांच को स्थानांतरित करने के फैसले को अवैध करार दिया है, जिसके तहत उन्होंने कहा है कि सुशांत के परिवार सहित सभी को कुछ समय के लिए शांत रहने की जरूरत है और मुंबई पुलिस को जांच समाप्त करने देना चाहिए। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि यह मामला मुंबई में हुआ है, पटना में उनके पिता द्वारा मामला दर्ज करवाया गया है और Bihar सरकार ने सीबीआई जांच की सिफारिश की, केंद्र तुरंत सहमत हो गया। यह बिल्कुल भी सही नहीं है। मामला अब तकनीकी रूप से सीबीआई के पास है। मुंबई पुलिस भी मामले की जांच कर रही है और अगर जांच में कुछ और आता है तो सीबीआई आगे भी जांच कर सकती है। राउत ने आगे कहा है, मुंबई पुलिस और सीबीआई के पास छिपाने के लिए कुछ भी नहीं है। हम सीबीआई का विरोध नहीं कर रहे हैं। जब मुंबई पुलिस पहले से ही काम कर रहा है तो सीबीआई की क्या जरूरत है। नियोजित शिक्षकों से अब नियोजित शब्द हटाने की Bihar में शुरू हुई तैयारी। Bihar के करीब साढ़े तीन लाख नियोजित शिक्षकों के लिए एक बड़ी खबर सामने आई है। Bihar सरकार ने शिक्षकों को आगे से नियोजित शब्द हटाने जाने की तैयारी शुरू कर दी है। इसका प्लान शिक्षा विभाग में शिक्षकों के लिए तैयार कर दिया गया है। पंद्रह अगस्त को स्वतंत्रता दिवस के मौके पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar शिक्षकों से संबंधित सेवा शर्त संबंधी घोषणा भी कर सकते हैं, जिसके लिए शिक्षकों के लिए बनाई गई सेवा शर्त नियमावली को अंतिम रूप दे दिया जाएगा। इससे प्रभावी होने की घोषणा सरकार के स्तर पर की जा सकती है। सेवा शर्त में शिक्षकों को वेतन की बढ़ोतरी समेत अन्य मांग शामिल हो गए। विभागीय सूत्रों की माने तो नियोजित शिक्षकों को प्रमोशन का लाभ मिलेगा, अनुकंपा के आधार पर नौकरी मिलेगी, पास होंगे तो उन्हें शिक्षक भी बनाया जाएगा, नहीं तो उन्हें क्लर्क के पद पर ही रहने दिया जाएगा। वहीं नियोजित शिक्षकों के नाम के आगे से नियोजित हटाने की तैयारी की जा रही है। Covid-19 इलाज के नाम पर प्राइवेट अस्पतालों की वसूली पर अब लगेगा ब्रेक। निजी अस्पताल के नाम पर Covid-19 मरीजों से मनमाने ढंग से पैसे वसूलने वाले सभी निजी अस्पतालों पर अब ब्रेक लगने वाला है, क्योंकि पटना जिले में Covid-19 इलाज के लिए मनमानी राशि लिए जाने की जानकारी लगातार सामने आ रही है, जिसके बाद अब जिलाधिकारी कुमार रवि के निर्देश पर तमाम निजी अस्पतालों में डिप्टी कलेक्टर और मजिस्ट्रेट के पदाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति कर दी गई है। इन पदाधिकारियों को निजी अस्पतालों पर नजर रखने की जिम्मेदारी सौंपी गई है और मनमानी राशि दिए जाने पर रिपोर्ट बनाकर जिलाधिकारी को अवगत कराने का निर्देश दिया है। आपको बता दें, अभी तक Covid-19 इलाज के लिए जिला प्रशासन की तरफ से बत्तीस निजी अस्पतालों को अनुमति दे दी गई है। इन सभी अस्पतालों पर नजर बनाए रखने के लिए एक दर्जन से अधिक पदाधिकारियों की तैनाती कर दी गई है, ताकि Covid-19 मरीजों के इलाज के लिए कोई भी निजी अस्पताल ज्यादा राशि की वसूली न कर सके। Bihar में मानसून ने पकड़ी रफ्तार। Bihar में जहां बाढ़ की वजह से कई जिले बुरी तरीके से प्रभावित है, वहीं दूसरी तरफ मानसून ने एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ली है। मौसम विभाग की तरफ से जारी किए गए जानकारी के अनुसार करीब एक हफ्ते से Bihar में चल रही मानसून में सुस्ती बंगाल की खाड़ी से Bihar की तरफ आई नमी युक्त हवाओं के कारण तेज होने लगी है। मानसून गुरुवार को झमाझम बरसा है। वहीं छह से अधिक स्थानों पर सौ मिलीमीटर से ज्यादा बारिश दर्ज की गई है। बारिश का एक ऐसा दौर सोलह अगस्त तक जारी रहेगा। मिली जानकारी के अनुसार बारिश की वजह से खासतौर पर दक्षिण पूर्व Bihar के इलाकों में अत्यधिक बारिश के आसार बन रहे हैं। हालांकि उत्तर Bihar में बरसात की रफ्तार अभी थमने वाली नहीं दिख रही है। मौसम वैज्ञानिकों का आकलन है कि मानसून अगर इसी तरीके से सक्रिय रहा तो अगस्त के अंतिम हफ्ते से पहले बारिश का आंकड़ा एक हजार मिलीमीटर तक पहुंच जाएगा। यह अपने आप में एक रिकॉर्ड होगा। बिहार भाजपा ने Tejashwi Yadav द्वारा महागठबंधन नेताओं को डगरा का बैगन बनाने की कही बात। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए पार्टियों के बीच में रस्साकसी का माहौल जारी है।
वहीं लगातार बयानबाजी का सिलसिला भी देखने में मिल रहा है। इसी क्रम में बीते दिन बिहार भाजपा ने Tejashwi Yadav पर टिप्पणी की है। मिली जानकारी के अनुसार भाजपा की तरफ से प्रदेश प्रवक्ता अरविंद कुमार सिंह ने साफ तौर पर कहा है कि नौवीं पास Tejashwi Yadav ने कांग्रेस समेत अन्य सहयोगी दल के कद्दावर नेताओं को डगरा का बैगन बना दिया है। महागठबंधन में राजद, कांग्रेस, रालोसपा, वीआईपी और हम है। कांग्रेस पार्टी बिना पेंदी के लोटे की तरह राजद के इशारे पर काम कर रही है। उनके कद्दावर नेता इधर से उधर आ रहे हैं और राजद के छोटे भैया नेता उनके बड़े बड़े नेताओं सदानंद सिंह और अनिल शर्मा जैसे नेताओं को अपमानित करने का काम कर रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ हम प्रमुख जीतन राम मांझी महागठबंधन के सबसे सीनियर और अनुभवी नेता कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने के लिए तरस गए हैं, लेकिन Tejashwi Yadav को भाव नहीं दे रहे हैं। हद तो तब हो गई जब Tejashwi Yadav ने उनके खिलाफ ही बयानबाजी शुरू कर दी थी। Covid-19 से Patna aiims में रिटायर आईएएस की गई जान। Covid-19 ने अपनी चपेट में बड़ी संख्या में लोगों को प्रभावित कर रखा है। वहीं इसकी वजह से कई नामचीन लोगों ने भी दुनिया को अलविदा कह दिया है। इसी क्रम में बीते दिन Patna aiims में रिटायर आईएएस मनोज कुमार श्रीवास्तव की Covid-19 की वजह से जान चली गई है। उनके जान जाने पर आईएएस एसोसिएशन ने श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए कहा है कि जितना भी अपने प्रशासनिक कुशलता के लिए उन्हें याद किया जाता था, उससे कहीं ज्यादा जन सरोकार के लिए उन्हें याद रखा जाएगा। आपको बता दें, योजना आयोग के उपाध्यक्ष के रूप में मनमोहन सिंह ने समेकित ग्रामीण विकास की योजना में मनोज श्रीवास्तव के योगदान की भी प्रशंसा की है। Bihar में यूनिसेफ के साथ बिहार शिक्षा परियोजना की परिकल्पना को वास्तविक धरातल पर साकार करने का श्रेय मनोज कुमार श्रीवास्तव को ही जाता है। साल 2009 में वो पहले व्यक्ति थे जिन्हें जमशेदजी टाटा फेलोशिप से नवाजा गया था। उसके अंतर्गत लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में pro poor governance in India पर अपना शोध पूरा किया था। उन्नीस सौ सैंतालीस में पूर्णिया के झंडा चौक पर मध्यरात्रि से फहराया जाता है तिरंगा। चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस को मनाने के लिए जहां देश में 15 अगस्त को भव्य कार्यक्रम का आयोजन करवाया जा रहा है, वहीं Bihar के पूर्णिया जिले में लोग सालों से आ रही परंपरा को कायम रख रहे हैं। यहां पर 14 और 15 अगस्त की मध्यरात्रि को ठीक बारह बजकर एक मिनट पर देश की आजादी का जश्न मनाते नजर आए हैं। राष्ट्रगान की मधुर गूंज के बीच ऐतिहासिक स्थल झंडा चौक पर इतिहास फिर से दोहराया जाएगा। इस स्वतंत्रता दिवस पर हालांकि Covid-19 की वजह से माहौल कुछ और देखने को मिलने वाला है। लॉकडाउन को लेकर जलेबी और आजादी के जश्न में डूबे लोगों का हुजूम गैर हाजिर होगा, मगर उत्साह और उमंग में कहीं भी कोई कमी नहीं आएगी। आपको बता दें, शहर का ऐतिहासिक झंडा चौक स्वयं उस रात का साक्षी है जब साल उन्नीस सौ सैंतालीस में चौदह अगस्त की मध्यरात्रि को ठीक बारह बजकर एक मिनट पर भारतीय झंडा फहराया गया था। सात दशक के बाद आज ही यहाँ झंडोत्तोलन किया जाता है और जो कि अनोखी परंपरा है और जो कि हमेशा कायम रहती है। Patna aiims के डॉक्टरों ने अब 18 अगस्त तक का दिया अल्टीमेटम। राजधानी समेत एम्स के दूसरे डॉक्टरों ने विरोध पर जाने का फैसला फिलहाल टाल दिया है। डॉक्टरों ने सरकार को 18 अगस्त तक का अल्टीमेटम दे दिया है। अगर फिर भी सरकार की तरफ से मांग पूरी नहीं की गई तो दोबारा से वो विरोध पर जा सकते हैं। जूनियर डॉक्टरों ने अपनी मांग को लेकर शुक्रवार यानी कि आज से ही विरोध करने का फैसला किया है, जिसके लिए प्रतिनिधियों की बैठक करवाई गई है, जिसमें सभी मांगों पर चर्चा की गई है। सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर को एम्स में विशेषज्ञ चिकित्सक के रूप में प्रतिनियुक्ति किए जाने वाली नोटिस को निरस्त करने की मांग की गई है। इसके लिए प्रशासन ने अठारह अगस्त तक का समय मांगा है।
भाजपा के चुनाव प्रभारी Bihar में होंगे देवेंद्र फडणवीस। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए भाजपा की राजनीति में बड़ा बदलाव देखने की उम्मीद जताई जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को Bihar के चुनाव प्रभारी की जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। मिली जानकारी के अनुसार विधानसभा चुनाव के दौरान पूरी तरीके से सक्रिय रहेंगे। वर्तमान प्रभारी भूपेंद्र यादव के साथ मिलकर वो काम कर सकते हैं। राजनीतिक गलियारों से आई खबर के अनुसार गुरुवार को कोर कमेटी की बैठक में देवेंद्र फडणवीस भी शामिल हुए थे। बताया जा रहा है कि कुछ दिनों में ही उनका नाम की घोषणा भी की जा सकती है। वहीं इस पूरे मुद्दे पर भाजपा के वरिष्ठ नेता डॉक्टर सीपी ठाकुर ने कहा है कि वो बेहतर नेता हैं और चुनाव में बढ़िया काम करते हैं। आपको बता दें, Bihar निर्वाचन आयोग के निर्देश के बाद चुनावी तैयारियां शुरू हो गई है। मायावती ने केंद्र सरकार और Bihar सरकार से पूछे सवाल। आगामी विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए सियासी सरगर्मी तेज होती जा रही है। सभी राजनीतिक दल चुनाव की तैयारी में जुटे हैं। वहीं सभी पार्टियों के बीच एक दूसरे पर बयानबाजी का सिलसिला भी जारी है। इसी बीच यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री मायावती ने ट्वीट करके Bihar सरकार और केंद्र सरकार को निशाने पर लिया है, जिसके तहत उन्होंने ट्वीट कर कहा कि Bihar में हर स्तर पर ऐसी सरकार व्यवस्था और लोकहित की अनदेखी हो रही है। विधानसभा आम चुनाव काफी नजदीक है, इससे जनता के मन में यह सवाल उठना स्वाभाविक है कि क्या केंद्र और Bihar सरकार ने वहां विधानसभा चुनाव समय पर नहीं कराने का निर्णय लिया है। Bihar में कोरोना प्रभावित इलाकों, गरीब परिवारों की सरकारी उपेक्षा और राहत अभाव आदि के कारण उनकी बदहाली के दृश्य राष्ट्रीय चर्चा में है। इससे नाराज लोग विधायक को भी बंधक बना रहे हैं, फिर भी सरकार उदासीन बनी हुई है, जो कि बहुत अमानवीय है। देश में Covid-19 की संख्या पहुंची 24 लाख के पार। देश भर में Covid-19 का कहर लगातार जारी है। भारत में Covid-19 से चौबीस लाख उनसठ हजार छह सौ इकतीस लोग संक्रमित पाए गए हैं। वहीं Covid-19 की चपेट में आने के बाद अड़तालीस हजार एक सौ चौवालीस लोगों की जान जा चुकी है। हालांकि राहत की बात यह है कि अब पूरे देश में सत्रह लाख पचास हजार छह सौ छत्तीस लोग Covid-19 को मात दे चुके हैं। देश में कोरोना को मात देकर ठीक होने वालों की संख्या अधिक है। सक्रिय मामलों की कुल संख्या भारत में छह लाख साठ हजार तीन सौ अड़तालीस पर पहुंच गई है। वहीं प्रभावित राज्यों की बात करें तो सबसे ज्यादा बुरा हाल महाराष्ट्र का है, जहां पर संक्रमितों की संख्या पांच लाख साठ हजार पर पहुंच गई है। वहीं पूरे महाराष्ट्र राज्य की बात करें तो अब तक यहां Covid-19 संक्रमितों की संख्या पांच लाख आठ हजार एक सौ छब्बीस पर है, जिसमें से एक लाख उनचास हजार सात सौ अंठानवे सक्रिय मामले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है। आपके अनुसार Sushant Singh Rajput के मामले में Sanjay Raut की तरफ से इस पूरे मामले की सीबीआई जांच को अवैध बताने का बयान कितना सही है? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।